नमस्कार दोस्तों, Kisan Darshan चैनल पे मैं कामेश सोनकर बीएससी हॉर्टिकल्चर आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। ये दोस्तों, आज मैं किसान भाइयों के लिए एक ऐसा जैविक तरीका लेकर आया हूं जो आपके फसलों में होने वाले थ्रिप्स का कंट्रोल आसानी से करेगा। जी हाँ, ये है नीला चिपचिपा जाल, जिसे Blue Sticky Trap कहते हैं, जिसका आप अपने फसलों पे उपयोग कर थ्रिप्स के नुकसान से बच सकते हैं। ये एक जैविक तरीका है। तो इसके लिए मुख्य फसलों की बात करें तो सब्जी वर्ग के जितने फसल हैं इसमें आप इसका उपयोग कर सकते हैं, जैसे मिर्च, टमाटर, बैगन, कद्दू वर्गीय फसल, अन्य सब्जियां। तो जी दोस्तों, आइए इस नीला चिपचिपा पदार्थ को बनाने का तरीका देखते हैं। तो इसके लिए आपको एक डेढ़ बाई एक फीट का card board की आवश्यकता होगी, पेंट की आवश्यकता होगी और गम या फिर सफ़ेद grease की आवश्यकता होगी, बम्बू की आवश्यकता होगी और Wire की आवश्यकता होगी। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आप card board को एक बाई डेढ़ की साइज में काट लें और इसमें नीला कलर की पेंट को लगा दें और इसको सुखा दें। जी दोस्तों, सूखने के बाद आप इसमें गम या फिर सफ़ेद grease को लगा सकते हैं। उसके बाद इसे बम्बू से बांध दें और अपनी फसल के बीच ले जाएं। जहां आपकी फसल लगी है उस फसल के हाइट के अनुसार इसे आप अपनी फसलों पर लगा दें। जी हाँ, इससे इसमें थ्रिप्स आके चिपक जाएंगे और स्वतः नष्ट हो जाएंगे। ये Blue Sticky Trap एक एकड़ के लिए आपको छः से आठ की आवश्यकता होगी। जी हाँ, इसके खर्च की बात करें तो ये आपको पैंतालीस से पचास रुपये के बीच में आपको छः से आठ Blue Sticky Trap आसानी से बना सकते हैं। अब इसके फायदे की बात करें, यह एक कम खर्चीला और कारगर उपाय है। इसको उपयोग कर बहुत ही आसान है। यह एक जैविक तरीका है जिसे आप उपयोग कर सकते हैं। थ्रिप्स के कंट्रोल के बहुत ही कारगर उपाय है। ये दोस्तों, आपको यदि मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।